अब देखिए आपका कोश्चन नमर है, खंड सह है प्रश्चन नमर तीन, खंड सह है प्रश्चन नमर तीन का कोश्चन है करा है कि दिये गए परिपत में दस ओम वाले प्रतिरोधक में परवाहिद धारा का मान गयाद किजिए, जब की स्वीच एस जो है खुला हो तथा दिया है यह तो यह पर हमें ज्याद क्या करना है कि परवाहिद धारा का मान ग्याद करना है, जब खुला हो और बंदध रॉटकर वीच तो यह और देखिए यह आपका आपका, यह 1 ब्राबर दिया है और यह जो आपका, यह आपका, I auto ब्राबर दिया यह जो स्वीच है अगर इसको इसो तरीक तो यह स्वीच हो जाएगा यह स्वीच कर दिशसीण अगर भाएग जो नो ग subscribed दोनों पर तिरोज जाएगा दस और जो जो दस ऑम और रहा लघ अहाँ पर क्या होजाएगा आरबर आरबर आरवन पलस और तो जाएगा यानि की आरवन भी चुड़ेगा तो अरवन के आपया 30 से आपयाình से तो यह आ चालिसुछ होजाएगा रभर चालिसुड़ कि ता और उम के नियब सब्सक्स करें दो 110 और वी का माल जो आपका दिया है वाल आप आप ल Bella भूलत आए चाली biss स्वीच बंद अगर स्वीच बंद कर दिया जाए यह जो आपका स्वीच दिया हुआ है यह स्वीच बंद कर दिया जाए तब यह जो आपका आरटू होगा धारा यह नहीं जा पाएगा ठीक है तब यह धारा नहीं जाएगा सिर्फ आपका कौन सा धारा रहेगा आरवन वाला तो यहां पर देखिए जब स्वीच बंद कर देते हैं तो आई बराबर क्या हो जाएगा आपका आर जो होगा उदस होगा और जो बोल्ट दिया है वो बीस बोल्ट है तो बीस बटे आई फर्मूला होता ही आई बराबर भी अपाना आर तो इसी पर रखें वीस बटे दस तो वरस बीस कटेंगे तो दू एंप एर आएगा तो यह क्या था जब स्वीच बंद तब कितनी धारा प्रवाइत होगी इसमें दो एंपेर की धारा प्रवाइत होगी ठीक है अब हम लोग नेक्स कोश्टों देखते हैं खवला कि यह बहुत आसान है जी तो यहां पर सम्तुल्य उठ्जा पर एकलित करना है तो यहां पर देखिए हम जानते हैं कि क्या जानते हैं भाई आप लो कुछ नहीं जानते हो नहीं जानते हैं एक एम यू एक एम यू बराबर क्या होता है एक दसमलो छह छह गुड़े दस के पावर माइनस 27 किलोगराम यानि कि आपका यहां बराबर दे दिया द्रब्यमाल कितना होता है ना एक एम यू एक एम यू बराबर कितना होता है एक दसमलो छह छह गुड़े दस के पावर यह डियलटा है मित इस्धार कर देंगे उसके बाद यहां पर डेलटा यी बरावर आप कर जायगा male तो आप लोग बहुत बहुत समझदार है तो यहां पर अगर समझ में आ गई तो आगे चलती है तो यहां पर देखिए जब इसका मल्टीप्लाई करती है तो नौ चोग को छत नौ नौ छकाट चंवन के चार नौ चंवन के चार आसमें पांच नौ चंवन चंवन और जो आपका हाथ में आया था पांच हो जाएगा उन सट आ नौ एककम नौ जो बचा पा चोकी हम लोग एक लेक्तान बॉल्ट बराबर कितना लिखते हैं एक दस्मानोच छाए पावर मैनिस उनौ जूल लिखते हैं तो इसको इधर करेंगे भाग मी आ जाएगा तो यह इधर बाग करेगा तो एक बट्टे एक दस्मलों छो गुड़े दस की पावर माइनस 19 एक इलेक्ट्रान बोल्ट होता है एक जूल बराबर ठीक ना यह वागे चलते हैं डेल्टा ए बराबर आपका यह बराबर इतना दिया है इसको अमलब जूल में चेंगे इलेक्ट्रा और मैने सी 11 और गुड़े दस के पावर यह उनिस हो जाएगा पलस रहता तो बढ़ जाता तो मैंस बदल जाता है और यह दसमेलों छो जाएगा ठीक है अब आगे चलते नेक्स्ट पेच पर लिखें यहां पर देखें यहां पर क्या हो जाएगा एक दसमेलों छो यह यह यहां पर जिरू हम लगा सकते हैं अपने मन से दसमेलों बाद जिरू लगाई आट आए कोई दिक्कत नहीं है और जो उसमें से हम लोग घटाएंगे तो आएगा दस की पावर आठ एलेक्ट्रान बोल् अब यहां पर दस इसको लिख लिए दस गुड़े 16 लिखें चाहें एकसो साथ लिखें बात एक अब इसमें जब भाग देंगे इसमें तो यह कितना बचेगा सोलन सोलनेयाःइकसो चुम्हा लिस कितना सोलनेयाइकसो चुम्हाल रेवज़ःज वहा लिस उलन दसमें खालेश constitution सोलनेयाइकसो अधर-थमा तरण दसमें भागी सभाग देंगे तो शेयुड़े नस्न लों घटाएगा इसमलनमें घट जात डिर बढ़ जाएगा खायं तो नव, धस मलोग, तीन, तीन गुले, तस की पाउड, आठ, इलेक्टरान, बोल्ट, इतना हैíre, आगे चलते हैं हम लोग, तो यहाँ पर देखेए अब हम लोग इसको क्या करेंगे मेगा का मतलब क्या होता है जब लोग मेगा में चेंज करेंगके तो इसका par लाक, टूर्ण हमनी में सैबtस कनि जरू होता है? जब तक यह 20 के पौर 6 नहीं होगा, तब तक यह मेगाइलेकटान होता है यानि यह मिलियन से मेगाइलेकटान मना ठीक है यह यहाँ पर देखिए हैं जब यहां पर हम लोग गुड़ा कर देंगे कि से गुड़ाborgारी और definite Women इसको घटाएगा पर देखिए दस के पावर नौ और गुड़े दसके पावर मायनस तीन होगा गटेंगा ति कितना बचाइगा दस के पावर 6 बचेगा तो दस के पावर 6 बचा तेहां पर 931 गुड़े दस के पावर 6 इलेक्टान बोल यह जो आप देख रहें कि जिरो समनों 933 है यह कैसी एक हो गया तो दस मलों के बाद आप इसको एक दो लिख सकते हैं तो 931 गुड़े दस के पावर 6 इलेक्टान बोल यहाँ पर क्या हो जाएगा एक मेगा का मतलब दस के पावर 6 भी हड़ जाएगा यहाँ पर यम लग जाएगा और एक क्या हो जागा मेरे प्यारे बच्चो डेल्टा इबराबर 931 मेगा इलेक्टान बोल्ट में चेंज हो जाएगा यही आपका राइट एंसर हो जाएगा और आप लोग बहुत ही यम वन बराबर यम टू के दो चुम्बक दिये गए चित्र की भाती रखी हैं यदि चुम्बक एवन के द्वारा बिंदू पी पर चुम्बकी छेत्र की तिब्रता दो गड़े दस की पावर माइनस तीन टेसला हो तो दोनु चुम्बकों की कारण पी पर परिरामी सब्सक्राइब तति और देखेंगे संफ में और समक्राइब also 10 Jeremiah 2353 सिंपर की स्क्षेतर का सिम्भाइब की छैत्र होता है अक्ष्य स्क्राइब यह क्या होता है बीक्वल्ट होता है म्यू नाट अपान में फोर पाई और टू यम आर क्यू क्या होता है म्यू नाट अपान में फोर पाई टू यम अपान आर क्यू होता है यह हुआ फार्मूला फार्मूला हुआ अब देखिए बीवन बराबर जब अम निकालेंगे तो बी गीवन बराबर कितना गुरेज सती में यह होता है आधा होता है यह पर तो यह हो जाएगा । यह फोर पाई । अब यहां पर देखिए हम जब इसको आम लोग तुला करें कि पर दिखिए मूझ जी रू अबानि स्फूर पाई 2 यह हम अबाने सब्सक्राइब किया है? ये आपका तू गुपर दशर के पावर माइनस 3 क्या है दू गुपर 10 के पावर माइनस 3 यह आप सोच रहे कहां से आया थो यह देख़े हimdi आप मान दिया है यहां मैने यह यहां करें गें तो प्राबर मीज़र मी系 दो से बराबर हम ओसुशसी ps2 गया दो कटेगा तो सब्सक्राइब कि यतना गया नहीं इसके बराबर एलब कितना गया दूए दर बन राण év Day M अब देकर यहां पर अब ने ऐ हम्री लगाएंगे यह बराबर उड मैं इसक्वाइर प्लस में वी बोड़े में आप दूए है करल बराबरलम का स्कॉायर प्लस आधार का इसक्वायर करड़ी में तो वही फार्मुला लगाएंगे यहाँ पर जो आपका कोड दिया था इसी कोड से यहाँ पर देखे 90 डिगरे का कोड दिया है बीवन और बीटू के बीच में तो यही पर पर जो बिवन स्काइर का मान आपका है कितना है बीवन कंसुर्ण करेंगे तो यह जाएगा और यह हो जाएगा तीन का छह हो जाएगा दस की पाबर मारे स्च गामन ओगया जब दस की पाबर मायने को चार बचा और एक बचा हीज़ तो चार प्लस अक क्या पाँच हो जब यह 10 के पाउर माइनस 6 रूड में से बाहर आएगा तो इसका आधा संख्या बचेगी तो B बराबर 10 के पाउर माइनस 3 बाहर आ गया और रूड में पांच आपका करणी में बचेगा यह टेसला तो आपका जो आपका चुम की छेतरा आगया ती बरता जो आई है बी कोश्चन है ठीक है यानि कि हो सकता है तो इस वीडियो का अख्षा कोश्चन हो अगला जो वीडियो बनेगा उसमें आपका प्रस्ण मत चार्श से रहेगा तो यहां पर देखें सिलिकान संदी डायोड में 20 बोल्ट का अग्र विभव लगाने पर उत्पन अग्र धारा 10 मेगा एंपियर हो तो इसका अग्र प्रतिरोद परिकलित कीजिए इसका अग्र प्रतिरोद क्या करना है परिकलित करना है तो यहां पर देखें आपका आएगा सिलिकान संदी डायोड में बीभव प्राचीर बीभव प्राचीर होता है कितना होता है इसलिए मैं लिख लिया हूँ सब यह आपको PDF दूँ तो आपको कोई दिख्कत नहों नेट विभव जो होता है इसका नेट विभव जो मिकालेंगे 20-0.3 करेंगे तो कितना बचेगा 19.7 बल्ट बचेगा तो 19.7 वोल्ट बचेगा अग्रव परितिरोद अग्रव प्रतिरोद के लिए फार्मुला गया नेट विभाव अपान में अग्रव अग्रधारा नेट विभाव का कितना आया अग्रव ःआरा कितने कि यहां पर तस गुड़ रजसका पर माईनस तीन आगया भूडरे दस के पावर 3- माईनस में निया तो यह कुछ अब हell द्रेट उन्रम इंपीर फिर दीखेंए दस गुड़ यहां पर जो मान आएगा यहां से उपर जाएगा पलस में और दस बचाए तो 10 एक बार आउर भाग करेंगे तो यह दस में इधर उसक जाएगा तो एक दस्मलों नौव साथ गुड़े दस के पावर तीन ओम आ जाएगा अब यह जो दस्मलों में दिया एक दस्मलों नौ साथ तो नौ है तो यहाँ पर साथ है और इसको हम लोग चेंज भी कर सकते हैं लगभग में एक इसके आ जाएगा तो एप्रॉक्सली में हम लोग इसको लिख सकते हैं दू गुड़े दस के पावर तीन ओम लोग लिख सकते हैं दू गुड़े दस के पावर